हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम देखेंगे कि अर्थ जो है एक दूसरा मून उनको मिला है, यानी अर्थ पे एक ही चंद्रमा है, उनको एक दूसरा चंद्रमा मिला है। एक्चुअली ये टेम्पोरेरी है, ये क्यों देखेंगे? क्योंकि अर्थ को जो यह mini-moon मिला है, चंद्रमा मिला है, या ऐसा नहीं कि पहली बार मिला है, इससे पहले भी अर्थ को second moon मिला है। अब यह सेकेंड जो मून है, एक तो मून है ही, अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है, जिसमें हमारा चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री गया है ना। लेकिन अब यह दूसरा मून कहाँ से आ गया और यह दूसरा मून अगर टेम्पोररी है तो कितने दिन तक रहेगा, ये सारी चीज अभी हम समझने का प्रयास करते हैं। चलिए शुरू करते हैं न्यूज से। अर्थ को एक टेम्पोररी यानी परमानेंट नहीं, टेम्पोररी कुछ दिन के लिए एक दोस्त मिला है, कंपेनियन मिला है, जो एक rare ‘mini-moon’ है, यानी छोटा मून है। उस जो हमारा ओरिजिनल मून है उसे यह छोटा मून है, है ना। लेकिन इस मून का कनेक्शन है इंडिया के साथ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब कैसे कनेक्शन है इंडिया के साथ ये देखेंगे। अब यह mini-moon क्या है, एक स्मॉल asteroid है। asteroid समझते हैं, कई जगह मैं डिस्कस किया हूं asteroid, जैसे साइक asteroid वगैरह। asteroid एक क्षुद्र ग्रह होता है, है ना, जो हमारे सोलर सिस्टम का एक हिस्सा होता है। अब यह asteroid जा रहे थे अर्थ के नजदीक से, अर्थ का अपना, मेरा जो अर्थ का gravitational pull है, फोर्स है, वह इनको खींच लिया, इसको, किसको, इस asteroid को। अब यह घूमने लगे, जिस तरह हमारे चंद्रमा मामा घूमते हैं इस तरह यह भी घूमने लगे, तो इसलिए इसको मून बोला गया है, चंद्रमा बोला गया। अब asteroid मैं बता चुका हूं, asteroid तीन तरह के होते हैं। एक asteroid जो होते हैं वह जुपिटर और मार्स के बीच में asteroid belt में होते हैं, है ना। इनका अपना एक डिफाइंड पाथ होता है, जिस तरह हमारे सोलर सिस्टम के और ग्रह का पाथ है, अर्थ का हो गया, आपको मार्स का हो गया, वीनस का हो गया, है ना। अब दूसरा जो होता है वह होता है टॉर्जन बोलते हैं। टॉर्जन मीन्स यह होता है कि किसी ग्रह के पाथ को शेयर करते हैं, जैसे अर्थ टॉर्जन भी है, अर्थ टॉर्जन भी है, है ना। और तीसरा जो होता है near-Earth asteroid होता है, near-Earth asteroid होता है, है ना, जो कि पोटेंशियली या खतरनाक होता है, अर्थ पे गिर जाते हैं कई बार, है ना, और कई बार नुकसान होते हैं। ऐसा बताया जाता है कि क्षुद्र ग्रह के गिरने से ही डायनासोर खत्म हो गया था, है ना। तो यह जो है यह एक near-Earth asteroid है, है ना, जो अर्थ के नजदीक होते हैं। तो तीन तरह के asteroid होते हैं, इसमें से कौन सा asteroid है, तो अर्थ के पास है तो क्या होगा, near-Earth asteroid हो गया। यह जो mini-moon अभी ऑर्बिट करना शुरू कर दिया है, थर्टी सितंबर है, ट्वेंटी नाइन सितंबर से यह अर्थ के चारों तरफ घूमना शुरू कर दिया, यानी अर्थ को दूसरा चंद्रमा उनतीस सितंबर दो हज़ार चौबीस से मिल गया, या लगभग दो महीने तक ही घूमेंगे।
यानी तिरपन चौवन दिन घूमेंगे, उसके बाद ये स्पेस में चले जाएंगे, ये अर्थ के gravitational pull से आगे निकल जाएंगे। क्लियर? तो ये है अर्थ का दूसरा मून। एरा ये अर्थ का एक, ये तो ओरिजिनल मून है अर्थ का, है ना, ये तो ओरिजिनल मून है और इसको बोला गया है mini-moon, छोटा mini-moon. अब यह mini-moon का नाम भी है, ये तो एक्चुअली है क्या, यह है asteroid, और asteroid में कौन asteroid है, near-Earth asteroid है, है ना। अब इस mini-moon का नाम क्या है वो थोड़ा सा समझ लेते हैं। यह asteroid जो है, जो मुनी मून mini-moon की तरह काम करेगा, इसका नाम है 2014 PT5। ये इधर रखिएगा, इसका नाम क्या है 2024 PT5, चूंकि अगस्त में यह देखा गया था, है ना। अब यह asteroid जो है पहली बार डिटेक्ट किया गया asteroid terrestrial impact last alert system ATLAS, जो एक ऑटोमेटेड सिस्टम है जिसको नासा फंडेड करता है। यह मॉनिटर करते हैं asteroid को, जो पोटेंशियली asteroid इंपैक्ट होता है, जैसे asteroid आके गिर गया अर्थ पे, उसको यह क्या करते हैं मॉनिटर। उन्होंने इसने एटलस ने इसको डिटेक्ट किया पहली बार। क्लियर? यह जो asteroid है नेचुरल asteroid है, कोई मैन मेड asteroid नहीं है, है ना। और इस asteroid का ओरिजिन माना जाता है कि यह मून का ही एक भाग है, जो हमारा मून है इसी इसी का एक भाग है जो किसी समय फ्रेगमेंट हो गया था, टूट गया था, उसी का यह भाग है। कौन? 2024 PT5 second moon, जिसको mini-moon बोला गया है। क्लियर? तो समझ गया यह mini-moon क्या है। अब हम आते हैं, ये रहा, यही है क्या 2024 PT5, है ना। यह एक asteroid है और इसको mini-moon इसलिए बोला गया कि यह अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा रहा as like moon, that's why it is called mini moon. Clear? चलिए अब इसका शुरू में हम बताएं कि इंडिया से कनेक्शन है। अब क्या कनेक्शन है देखिए, यह जो asteroid है यह Arjuna asteroid belt से बिलोंग करता है, अर्जुन। और अर्जुन आपको पता है अर्जुन किससे संबंधित है? महाभारत से। अब महाभारत किससे संबंधित है? इंडिया से। तो किससे संबंधित हुआ या इंडिया से संबंधित हुआ। अब Arjuna asteroid को फर्स्ट टाइम यूज किया गया 1991 में। एक एस्ट्रोनॉमर थे रॉबर्ट एच मैकनॉट, उन्होंने एक asteroid 1991 वीजी को नाम दिया अर्जुना। अब उस बेल्ट में जितने भी asteroid है वह asteroid का नाम पड़ गया Arjuna asteroid belt.
तो यह किस asteroid बेल्ट से बिलोंग करता है? Arjuna asteroid belt से। इसलिए अब शुरू में हमने बोला कि इसका कनेक्शन इंडिया से है, तो यह इस ग्रुप का नाम पड़ गया अर्जुना। यह एक हेरोइक फिगर है हिंदू इपिक्स महाभारत का। और मजे की बात है, इस Arjuna asteroid को इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने ऑफिशियली अप्रूव्ड भी कर चुका है। तो हमारे सोलर सिस्टम में एक asteroid बेल्ट है, जो कौन सा asteroid बेल्ट है? near-Earth asteroid belt है, जिस, जिसका नाम है Arjuna asteroids. यानी इस बेल्ट में जितने भी asteroid है उसको Arjuna asteroid बोला गया। क्लियर? चलिए अब आते हैं कि इसको क्या हम देख सकते हैं। इसको देखना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों देखना मुश्किल है कि यह जो हमारा मून है ना, उससे यह काफी छोटा है। कौन? Mini moon 2024 PT5। लगभग इसका डायमीटर 10 मीटर ही है, यानी 33 फीट, जो कि 3,50,000 गुना छोटा है हमारे मून से। बात समझ रहे हैं? 3,50,000 गुना, यानी three lakh fifty thousand time smaller than Earth's moon. So यह देखना बड़ा मुश्किल है, too faint to be seen, जो हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। हाँ, इसके लिए अगर एडवांस टेलीस्कोप अगर आप यूज करेंगे तो इसको आप देख सकते हैं। यह मून हमारे अर्थ में कब तक रहेगा? तो 25 नवंबर 2024 को या फिर स्पेस में निकल जाएगा। और ऐसा उम्मीद है, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यही मून फिर 2055 में फिर अर्थ, अर्थ का ग्रेविटे-, gravitational फोर्स अट्रैक्ट इसको करेगा और फिर यह देखा जा सकता है। क्लियर? तो यह हो गया अर्थ का second moon के बारे में, आप समझ गए क्या है second moon. अब यह पहली बार नहीं है, इससे पहले 3-4 बार इस तरह का मून देखा जा चुका है। <coughs> क्लियर? इसका पीडीएफ हमारा टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, वहां से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर इंफॉर्मेटिव लगे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे और कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करेंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.